नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि मुंह में छाले होना। तो यहाँ पे जो हम ये डायग्राम में देख रहे हैं इस तरह से आपके माउथ के अंदर जो है वो अल्सर फॉर्म हो रहा है और ये Mouth ulcer जो है वो लंबे समय तक रहता है या फिर ठीक होने के बाद वापस ये Mouth ulcer हो जाता है, मतलब कि बार बार आपको ये Mouth ulcer का प्रॉब्लम हो रहा है। या फिर एक और समस्या देखें तो वो है कि आपके pet me ulcer hona, कि जिसको गैस्ट्रिक अल्सर भी कहते हैं, और ये जो अल्सर है वो ठीक नहीं हो रहा है, लंबे समय से आपके पेट में इस तरह से जो है वो अल्सर है और उसके कारण काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी टैबलेट के बारे में हम सीखेंगे आज की VIDEO LECTURE में, कि जिसका नाम है रिबाजन टैबलेट। तो ये सब टॉपिक्स हम उसके कवर करेंगे कि जानेंगे उसका बेसिक, फिर यूज़ वगैरह क्या है, उसका लेबल अच्छे से हम सीखेंगे, वर्किंग एंड मैकेनिज्म यानी कि ये जो टैबलेट है वो काम कैसे करती है, उसका डोज क्या है, कितने डेज डोज में उसको लिया जाता है, फिर उसकी प्राइस क्या है, लेटेस्ट साइड इफेक्ट्स क्या हो सकती है, वार्निंग क्या रहेगी कि कौन से कंडीशन में हम उसको यूज़ नहीं कर सकते, प्रेगनेंसी कैटेगरी मतलब कि प्रेगनेंसी में यूज़ कर सकते हैं या नहीं, और ड्रग ड्रग इंटरेक्शन। इस तरह से टोटल 10 चैप्टर्स की हम डिटेल स्टडी करेंगे। तो शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर से, उसका बेसिक जानते हैं। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटी अल्सर कहते हैं। एंटी अल्सर यानी कि ऐसी दवाइयाँ कि जो अल्सर के इलाज में यूज़ की जाती है, कि चाहे वो अल्सर आपके पेट में है या फिर माउथ में है या फिर बॉडी के किसी भी जगह पे आपको अल्सर हो रहे हैं, तो वो अल्सर को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जा सकती है। तो उसका ब्रांड नेम जो है वो है रिबाजेन। और सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो रिबामिपाइड जो है उसके अंदर रहा सॉल्ट कंटेंट की जो 100 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में एक टैबलेट के अंदर अवेलेबल होता है। तो इसको बनाता कौन है, तो मैन्युफैक्चर है मैक्लियोड फार्मास्यूटिकल्स की, जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसकी हेड ऑफिस मुंबई में है। तो यूज़ हम देखें तो जो अल्सर्स होते हैं कि चाहे आपके माउथ में अल्सर हो रहा है, आपके पेट में अल्सर हो रहा है, आपकी इसोफेगस में अल्सर है, कहीं पे भी अल्सर है बॉडी के अंदर, कि जो पूरा हम गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक कहते हैं, कि जिसको हम जीआई ट्रैक कहते हैं, कि आपके माउथ से लेकर एनस तक के कहीं पे भी अल्सर है तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब की जा सकती है। फिर जो म्यूकोजल प्रोटेक्शन, मतलब कि जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, म्यूकस लेयर होता है पूरा हमारी स्किन का, इंटरनल ऑर्गन्स के, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए पेप्टिक अल्सर के लिए, गैस्ट्राइटिस है, Mouth ulcer या फिर जो बेकेट्स डिसीज हम कहते हैं, तो वहाँ पे ये यूज़ की जाती है। तो जो अल्सर को ठीक करने के लिए और उसकी जो हीलिंग प्रोसेस जो होती है उसको जो ठीक होता है वो प्रोसेस को फास्ट करने में ये मेडिकेशन जो है वो मदद करती है। तो चाहे एच पाइलोरी के कारण हुआ, अल्सर हो कि जो आपके डिओडिनम में है या फिर आपके स्टमक के अंदर है, या फिर किसी भी तरह से हुआ अल्सर कि जो गैस्ट्राइटिस के फॉर्म में भी कन्वर्ट होता है कि जिसके कारण सूजन आ जाती है पूरे स्टमक के अंदर और डैमेज होती है आपके स्टमक की लाइनिंग। तो ये सभी को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को हम दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब हमारी बुक अवेलेबल है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, बीमारियाँ और उनका उपचार। तो ये बुक को आप परचेस कर सकते हैं। तो ये बुक को परचेस करने के लिए आप ये जो नंबर है उस पर व्हाट्सअप जो है वो कर सकते हैं। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए ज़रूर से व्हाट्सअप करें। अभी ऑफर में आपको सिर्फ सेवन फोर्टी नाइन के अंदर मिल जाएगी। तो अब लेबल स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे आर एक्स लिखा है, मतलब कि ये जो मेडिकेशन है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और फिल्म कोटेड टैबलेट रहेगी। तो यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट करके प्रॉपर सही से सब दिखाता हूँ। तो एक टैबलेट जो है वो हंड्रेड मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में रहेगी, फिल्म कोटेड टैबलेट है और टिटेनियम डाइऑक्साइड उसके अंदर कलर रहेगा। यहाँ पे मैन्युफैक्चरर्स की डिटेल यहाँ पे दी गई है। क्वेश्चन ये है कि जब भी आपको उसको रिटेल में बेचते हैं तो बिना प्रिस्क्रिप्शन उसको ना बेचे। आरएमपी का जो प्रिस्क्रिप्शन होता है उनके साथ ही रिटेल में बेची जाती है। बच्चों से दूर रखनी है और स्टोर करना है कूल एंड ड्राई प्लेस पे और फिजिशियन के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग टू जो है वो उसको यूज़ करना होता है। आगे जानते हैं उसके बारे में कुछ और डिटेल। तो स्ट्रिप पैकिंग में अवेलेबल है और एक पैक के अंदर टोटल दस टैबलेट अवेलेबल होती है। अब उसकी मैकेनिज्म आप अच्छे से समझो तो ये मेडिकेशन जो है वो हमारी बॉडी में जहाँ अल्सर हुआ है वहाँ प्रोटेक्टिव प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को स्टिम्युलेट करती है। तो क्या होता है कि ये जो प्रोटेक्टिव प्रोस्टाग्लैंडिन है उसका सिंथेसिस स्टिम्युलेट होने से, मतलब कि वो फास्टर होने से हीलिंग की जो प्रोसेस है वो भी फास्ट होती है, उसकी क्वालिटी भी इंप्रूव होती है। मतलब कि जो हीलिंग का प्रोसेस है वो फास्ट भी होता है और वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ जो है वो हो फास्टर हीलिंग होती है। तो उससे क्या होता है कि जो वहाँ पे भी अल्सर हुआ है वो फटाफट ठीक होने लगता है और कम समय में काफ़ी अच्छा हीलिंग प्रोसेस जो है वो देखने को मिलता है कि अगर कोई ये रिबाजेन टैबलेट को यूज़ करता है। तो डोज की हम बात करें तो जो इसका एडल्ट डोज है वो है हंड्रेड मिलीग्राम दिन में तीन बार। मतलब कि ये जो एक टैबलेट है वो दिन में तीन बार पेशेंट यूज़ कर सकता है और हर एक डोज के बीच में एटलीस्ट छः से लेकर आठ घंटे का टाइम इंटरवल जो है वो रखना ज़रूरी है।
हाई डोज में उस यूज़ ना करें, मतलब कि यहाँ पे जो डोज हो गया हंड्रेड मिलीग्राम तीन में दिन में तीन बार, मतलब कि मैक्सिमम डोज हो गया उसका 300 हंड्रेड पर डे, तो उससे ज़्यादा उसको यूज़ ना करें वरना साइड इफेक्ट्स और ज़्यादा बढ़ सकती है। लेटेस्ट प्राइस हम देखें दिसंबर के अकॉर्डिंग तो, तो वो प्राइस हो जाएगी one hundred and thirty seven rupees and fifty paisa. So on an average हम देखें तो एक टैबलेट की प्राइस अराउंड होगी आपकी thirteen point seventy five rupees, मतलब कि मोटा मोटा फोर्टीन रुपीज़ में आपको ये जो टैबलेट जो है वो पड़ती है। तो यहाँ पे मैं फिर से रिमाइंडर देना चाहूँगा आपको कि हमारी बुक जो है वो ज़रूर से आप परचेस कर सकते हैं, जिसके अंदर आप बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखेंगे और उनके उपचार के बारे में सीखेंगे। डिटेल आपको जानने को मिलेगा कि बीमारी होने का कारण क्या है, उसके लक्षण क्या होते हैं, निदान कैसे होता है और कौन से उपचार के अलग अलग ऑप्शंस अवेलेबल है और मेडिसिन ऑप्शन भी आप ये बुक के अंदर सीख पाओगे। तो ज़रूर से बुक को ऑर्डर करें। बुक ऑर्डर करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। आगे समझते हैं उसके कुछ साइड इफेक्ट, जैसे कि dizziness, fatigue, dry mouth, constipation and skin rashes. मतलब कि ये जो मेडिकेशन अगर कोई लेता है तो आपको ऐसा फील हो सकता है कि आपका गला सूख रहा है, कॉन्स्टिपेशन जैसा फील कर सकते हैं, कमजोरी जैसा फील होता है, डिजीनेस जैसा फील होता है और स्किन के ऊपर रैशेस बनना। कुछ और साइड इफेक्ट हम देखें तो भूख कम हो जाना, नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया होते सकते हैं कुछ लोगों को, इचिंग या फिर जो टेस्ट है वो बदल जाता है माउथ में, ऐसा आप फील कर सकते हैं। वार्निंग हम देखें तो अगर आपको ये जो मेडिकेशन का जो सॉल्ट कंटेंट है या फिर उसके जो इंग्रेडिएंट है उसकी एलर्जी है तो यूज़ ना करें, या फिर पास्ट में ये मेडिकेशन लेने से कोई एलर्जिक रिएक्शंस हुई थी तो यूज़ ना करें। अगर आपकी किडनी पे असर है या फिर आपका लीवर खराब है तो ये जो मेडिकेशन को यूज़ ना करें, प्रेगनेंसी पीरियड में उसको यूज़ ना करें, ब्रेस्ट फीडिंग पीरियड बच्चों को नहीं दी जाती, और अगर आप अल्कोहल ले रहे हैं तो ये जो टैबलेट है उसको कभी भी यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी कैटेगरी हम देखें तो उसकी सी है, तो प्रेगनेंसी के दौरान ये मेडिकेशन जो है वो अनसेफ है। तो एक बार आपके गायनेकोलॉजिस्ट है उसको ज़रूर से कंसल्ट करें। अगर आपको Mouth ulcer या फिर अल्सर के प्रॉब्लम है तो वो आपको सेफ मेडिकेशन प्रिस्क्राइब करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान, बट ये जो रिबाजन टैबलेट है वो प्रेगनेंसी में यूज़ नहीं करते। ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस देखें तो जो non steroidal anti inflammatory drugs है जैसे कि डाइक्लोफेनाक है, सेलेकॉक्सिब है, उसके साथ ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करते, तो कभी भी रिबाजन टैबलेट के साथ कॉम्बिनेशन में ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपको मेरा ये वीडियो भी ज़रूर से अच्छा लगेगा, क्योंकि जहाँ पे भी आप क्लिक करके काफ़ी अच्छी नॉलेज गेन कर सकते हैं अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में और दवाइयों के बारे में। साथ ही ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। So good luck and all the best.